जब बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए ये कहावत पाकिस्तान के उपड बिल्कुल सटीक बैठती है और वो इसलिए बैठती है क्योंकि कल ही इरान के रेविलूशनरी गाड्स ने पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रात में ताबर तोड कई अटाक कर दिये एक बड़ संकी संगठन जैश अल अदर की ठिकान उपर इस हमले में सीन बच्चियां खायल हुई है कंभी रूप से जबकि दो बच्चे की मौत हो गई है लेकिन जैसा ही अटाक हुआ पाकिस्तान तल मिला गया बॉखला गया और अननसान में एक स्टेक्मेंट जारी कर दी और स्टेक की गई थी तो सामने से स्टेक्मेंट यह आया था कि मैस कुछ कवे मारे गए हैं और कुछ पेड़ ही गिरे हैं कोई बढ़ा अटैक नहीं हुआ है कम से कम अपकी बार तो सच को बूला आपकी बार तो माना कि हां इरान की ओर से अटाक हुआ है आप किहां कुछ लोग मारे लेकिन किस मूँ से आप बदला लेनी की बात कर रहे हैं किस मूँ से रिटालियेट करने की बात कर रहे हैं क्योंकि कहते हैं कि जिनके घर शीशे के होते हैं वो दूसरों के घर पर पत्थर नहीं पिका करते आप यह कैसे बूल गया कि वही जैश अल अदर आतंकी संगठन है ज कैसे हो गया कि पाकिस्तान की बलूचेसान प्रांद में आतंकी संगढ़ंकी मौजूद्गी है ये तो वहाद गौर करने वाली बात है लेकिन आप इस बात को माने ना माने लेकिन जैश अल अदर इस टेर्रिस आउट्फिट ने अपना एक ऑफिशिल स्टेटमेंट जो जारी कर दिया है उससे ये बात साफ हो जाती है कि पाकिस्तान आप आतंकवाद को पणाह देते हैं ये तो रही पाकिस्तान की बात लेकिन पाकिस्तान को इस्तेमाल कैसे दिया जा रहा है वर्ड वर्ड की तरफ इसको इसका जिकर हम कर लेंगे दर असल इरान ने दो दिन पहले ही एस ट्राइक की थी हमला किया था इराक और सीरिया पर इराक पर इसलिए अटैक किया क्योंकि इरान में जब जनरल सुन्रे मानिक की डेथ अनिवर्सरी मनाई जा रही थी वहाँ पर जब मज़मा लगा हुआ था जो लोग कटा हुए थे उस पर आइस आइस द्वारा आटैक कर दिया गया था और इरान का मानना ये था पी अटाक आटैकर य मौजूद इस तो आपर tenant कर रहे हैं जाइक है अब समझे इस बात को मुडल इस में पहले ही बहुत ज़दा गर्मा गर्मी बढ़ गई है मीडल मुण इस्की अगर बात करें तो सबसे पहले यमन का दिकर करेंगे, यमन के चाहे हूती विद्रोही हो, या फिर गाजा में हमास हो, या फिर पलिस्टाइन में, पिलिस्तीन में हिजबुल्ला हो, इन सब की जो चाबी है, वो इरान के पास है, और ऐसे में अब अमेरिका, जो सुपर पाउर कंट्रीज हैं, वो डरी ह हुई है, क्योंकि उन्हें खतरा सता रहा है, वर्ड वार होने का, और ऐसे में इस वर्ड वार से कैसे निप्टा जाएगा, इस बात का उन्हें लगतार डर सताने लगा है, और क्योंकि पाकिस्तान को तो अमेरिका हमेशा से प्रॉक्सी के तोर पर इस्तमाल करता रहा है, प पाकिस्तान की जमीन कािंदित इस सवाल है यह बड़ा सवाल है। में छेद कर रहे हैं और फिर बात रहनुमाई की करते हैं लेकिन पाकिस्तान ने जो गलती करी है यह उसे भारी पंडेव वाली है